Okay, so hello everyone, welcome to the 21st lecture of the design of a steel structure. And in today class I am going to start a new topic, that is design of tension member. Design of tension member. It will take 2 to 3 class, and जब हम ये पढ़ेंगे तो आप लोग को ऐसा फील होगा कि ऑलमोस्ट एवरीथिंग है जो आप लोग पढ़ चुके हैं, है ना, कनेक्शन में। कहाँ पे? कनेक्शन में। सो, कुछ है जो कंसेप्ट है जो बचा हुआ, जो कि इसमें हम लोग सीखेंगे, है ना। तो जि-, जिस तरह से आप लोग पीछे के जो भी आपने अभी तक पढ़ा है, कनेक्शन हो गया या इंट्रोडक्शन हो गया, है ना, उन चीज़ों का हम लोग क्या करेंगे, इसमें यूज करेंगे। और काफ़ी पेशेंटली है जो कंसेप्ट को सुनना है, और धीरे-धीरे क्या होगा, चैप्टर आगे की ओर प्रोसीड होता जाएगा। सो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। इसके वेटेज है जो आपका कंपटीशन में आपका 20 मार्क्स, 15 टू 20 मार्क्स है, और सेमेस्टर में आपका 10 टू 12 मार्क्स है, है ना। बहुत छोटा चैप्टर है बट बहुत इंपॉर्टेंट है। सो 2 टू 3 क्लास में इसको हम लोग क्या करेंगे, फिनिश करेंगे काफ़ी अच्छे से, काफ़ी डिटेल में। So let us start the session. काफ़ी पेशेंटली आप लोग सुनेंगे जो भी यहाँ पे बताया जाएगा। सबसे पहली बात कि जब tension member की बात करते हैं तो आपका दिमाग में ही क्वेश्चन आएगा कि सर tension member किसको बोलेंगे, है ना। What is the tension member, what do you understand by tension member. So any member, I have written the definition here, any member which is subjected to two pulling, pulling means tensile, pulling बोले या टेंसाइल बोले, बोथ आर सेम, है ना। कोई पुलिंग फोर्स बोले या टेंसाइल फोर्स बोले, दोनों क्या होगा, सेम है, है ना। Tensile force applied at ends is known as tension member. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, कहता है एनी मेंबर, कोई ऐसा member which is subjected to two pulling force, which is subjected to two pulling force और tensile force applied at the ends, applied at the ends is known as tension member. इसका बेस्ट एग्जांपल क्या है, इसका बेस्ट एग्जांपल है tie member. इसका बेस्ट एग्जांपल क्या है, tie member, है ना। कहाँ पे यूज करते हैं इसका, इसका यूज करते हैं ट्रस में। कहाँ पे यूज करेंगे tie member का, ट्रस में। So tension member is also known as tie member. इसलिए tension member को कभी-कभी किसी किसी बुक में आपने देखा होगा कि लिखा हुआ रहता है tie member. So tension member is also called tie member. अब देखिए यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कैसे पूछेगा एग्जाम में। वो पूछेगा tie member is the example of, बहुत सिंपल सा पूछ-, क्वेश्चन पूछेगा कि tie member is the example of, option देगा tension member, compression member, flexure member, none of the above. इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछता है। तो tie member is the example of tension member, है ना। अब देखिए अभी भी अगर नहीं समझ में आया है तो देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये क्या है, एक रूफ ट्रस है, ये क्या है, रूफ ट्रस है, है ना, एक रूफ ट्रस है। यहाँ पे जब आप लोड अप्लाई करेंगे टॉप पे, जैसा कि देख रहे हैं, यहाँ से क्या कर रहा है, टॉप से लोड अप्लाई कर रहा है। जब लोड अप्लाई करेगा तो क्या होगा, इस मेंबर को बोलते हैं स्ट्रट, इसको क्या बोलते हैं, स्ट्रट बोलते हैं। और स्ट्रट एक टाइप का कंप्रेशन मेंबर है, क्योंकि इसमें क्या होगा, कंप्रेसिव फोर्स जनरेट होगा। जब ऊपर से फोर्स लगाएँगे तो क्या होगा, दोनों में डिवाइड होगा, इक्वली दोनों में क्या होगा, डिवाइड होगा दोनों स्ट्रट में, है ना। उस लोड के कारण क्या होगा, ये जो मेंबर है कंप्रेशन में आ जाएगा। But what about bottom member, जो फ्लोर बीम देख रहे हैं नीचे, ये जो फ्लोर बीम देख रहे हैं जिसको टाई बोल रहे हैं यहाँ पे, है ना, टाई बीम बोलते हैं इसको या tie member बोलते हैं। ये क्या होगा, जब ऊपर से लोड लगाएँगे तो ये tie member क्या होगा, फैलना चाहेगा, ये स्प्रेड होना चाहेगा, तो इसमें क्या डेवलप हो जाएगा, टेंशन डेवलप हो जाएगा। इसमें क्या होगा, टेंशन डेवलप होगा, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगर इसको हम कट करके साइड में बनाएँ, नीचे tie member को अगर हम नीचे बनाएँ तो कुछ इस तरह से इसमें क्या होगा, टेंशन लग रहा होगा दोनों तरफ से। टेंशन में एरो क्या होता है, away from the joint, away from the joint दिखाते हैं, है ना। तो ये आपका क्या है, tie member है, ये आपका क्या है, tie member है ना, जैसा कि इस फिगर में देख रहे हैं। ये क्या हो गया, सपोर्ट हो गया, ये दोनों क्या है, सपोर्ट है। तो इससे आपका कंसेप्ट है जो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि tie member किसको बोलते हैं। तो जब हम कंप्रेशन मेंबर पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर, है ना, तो वहाँ पे एग्जांपल देंगे कंप्रेशन मेंबर का क्या, स्ट्रट, जबकि यहाँ पे हम लोग पढ़ रहे हैं tension member. तो tension member का बेस्ट एग्जाम्पल क्या है, tie member है, tie member है, है ना। चलिए अब क्लियर हो गया होगा। Now move to the next one, move to the next one. Next point of discussion is types of tension member, types of tension member. कहता है types of tension member में जो फर्स्ट एग्जाम्पल है वो क्या है, वायर एंड केबल है, वायर एंड केबल है। वायर कहाँ पे यूज करेंगे, कहता है wire is use for hoisting purpose. Generally flag वगैरह के होइस्टिंग के लिए क्या करते हैं, वायर का यूज करते हैं। And cable is use in suspension bridge. ये कहाँ पे यूज करेंगे, सस्पेंशन ब्रिज में। सस्पेंशन ब्रिज आप लोग देखे होंगे, है ना, सस्पेंशन ब्रिज आप लोग देखे होंगे। जैसे हावड़ा ब्रिज क्या है, एक सस्पेंशन ब्रिज है। हावड़ा ब्रिज क्या है, एक सस्पेंशन ब्रिज है, है ना। और भी आप गूगल पे टाइप करेंगे सस्पेंशन ब्रिज तो बहुत सारा सस्पेंशन ब्रिज आ जाएगा। तो वहाँ पे क्या यूज होता है, केबल यूज होता है। The flexural rigidity of cable is zero. इसका मतलब क्या हुआ, flexural rigidity strength of material मैं बताया हूँ फ्लेक्सुरल रिजिडिटी क्या होता है, ई इंटू आई को क्या बोलते हैं, फ्लेक्सुरल रिजिडिटी बोलते थे। इसको क्या बोलते थे, ई इंटू आई को फ्लेक्सुरल रिजिडिटी बोलते थे। तो फ्लेक्सुरल रिजिडिटी क्या होगा, जीरो होगा। इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब क्या है, it does not take bending and compression, it does not take bending and compression. जैसे कोई भी आप वायर ले लें तो वायर क्या होता है, वायर कभी भी है जो आपका ना तो बेंडिंग लेगा और ना ही कंप्रेशन लेगा, वो सिर्फ क्या लेगा, वो सिर्फ और सिर्फ टेंशन लेगा, वो सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, टेंशन लेगा। सो वायर हो या केबल हो, उसको किसके लिए डिजाइन करते हैं, उसको टेंशन के लिए डिजाइन करते हैं, टेंशन लेने के लिए उसको डिजाइन करते हैं, है ना। अगर अभी भी नहीं समझ में आया है तो इस फिगर में देखिए, यहाँ पे कंसेप्ट आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ये क्या है आपका फील्ड एग्जाम्पल है, जैसे ये क्या है, ट्रांसमिशन टावर है, ये क्या है आपका ट्रांसमिशन टावर है ना, ट्रांसमिशन टावर है। ये फिगर मैं इंट्रोडक्शन क्लास में भी दिखाया होगा आप लोगों को, ट्रांसमिशन टावर है। ये सब क्या है, ये है केबल। ये सब जितना भी देख रहे हैं जिससे इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होता है, ये सब क्या है, ये सब केबल है। This is the example of cable, देखे होंगे आप लोग, है ना। सिविल इंजीनियरिंग का ऑलमोस्ट एवरी स्ट्रक्चर है जो आपको दिखता है, है ना, बस उसको देखने की ज़रूरत है। तो जहाँ भी कभी भी ट्रेवलिंग करते हैं या कुछ करते हैं, कहीं जाते हैं, तो आप ध्यान से देखा कीजिए इधर उधर, है ना, बहुत चीज़ सीखने को मिलता है। So wire and cable, wire कहाँ पे यूज करते हैं, होइस्टिंग पर्पज में। केबल कहाँ पे यूज करते हैं, सस्पेंशन ब्रिज में। दूसरी बात कि ट्रांसमिशन टावर में यूज करते हैं। कहाँ पे यूज करते हैं केबल का, ट्रांसमिशन टावर में भी यूज करते हैं, जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है, ठीक है। इसका फ्लेक्सचर रिजिडिटी क्या होता है, जीरो होता है। इसका मतलब क्या है, फ्लेक्सचरल रिजिडिटी जीरो है, इसका मतलब क्या है कि डज नॉट टेक बेंडिंग, कोई बेंडिंग नहीं लेगा और एक कंप्रेशन भी नहीं लेगा, कंप्रेशन भी नहीं लेगा। मैं पहले ही बोला कि वायर कभी भी कंप्रेशन नहीं लेता है, वायर कभी भी कंप्रेशन नहीं लेता है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now move to the next point of discussion. Next point, next क्या है एग्जांपल tension member का। Tension member का नेक्स्ट एग्जांपल है wires and ruts. Wires and ruts, ये चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग है, मैं पहले बता दूं आपको, ये बहुत इंटरेस्टिंग है और बहुत सिंपल है। नाम है टेंशन, tension member जरूर है, लेकिन आपको कुछ भी टेंशन नहीं देगा है, बहुत स्मूथली है जो चैप्टर एंड हो जाएगा, है ना। सो सेकंड एग्जाम्पल इसका वार्स एंड रट्स, कहाँ पे यूज करेंगे। वार्स एंड रट का एग्जाम्पल मैं इंट्रोडक्शन क्लास में दिया हूँ काफ़ी अच्छे से फिगर वगैरह के साथ। तो वार्स एंड रट भी क्या होता है, एक टाइप का tension member होता है, can be use in the bracing member. कहाँ पे यूज करेंगे, ब्रेसिंग मेंबर में। देखिए इधर ब्रेसिंग मेंबर क्या होता है, ये सब क्या है, ये सब ब्रेसिंग मेंबर है, ये सब क्या है, ब्रेसिंग मेंबर है, है ना। ये सब क्या है, ये सब जितना भी देखना है ये सब क्या है, ब्रेसिंग मेंबर है। आगे बढ़िए, प्लेट्स एंड फ्लैट्स, ये भी क्या है, tension member ही है। कहाँ पे यूज करते हैं, ट्रांसमिशन टावर में। अभी मैं दिखाया ट्रांसमिशन टावर में यूज करते हैं और फुट ब्रिज में भी यूज करते हैं फ्लैट एंड प्लेट्स का, फ्लैट एंड प्लेट्स का। ये सब है जो इंट्रोडक्शन क्लास में हम लोग डिटेल में देख चुके हैं, किसको फ्लैट बोलते हैं, किसको प्लेट बोलते हैं। Now move to the next one. Next example of tension member is single and built up section. इसका मतलब क्या हुआ, single and built up section, ये भी आप पढ़ चुके हैं इंट्रोडक्शन क्लास में। अब सिंगल सेक्शन में क्या क्या आएगा, तो सबसे पहले हम लोग डील करेंगे सिंगल सेक्शन, है ना। Single section and built up section हमें पढ़ना है, जिसमें सबसे पहले मैं डील करने जा रहा हूँ सिंगल सेक्शन। तो सिंगल सेक्शन का जो फर्स्ट एग्जाम्पल होगा वो क्या होगा, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आई बीम लेते हैं। क्या लेते हैं, आई बीम लेते हैं। जैसे एग्जाम्पल नंबर वन देखिए, काफ़ी केयरफुली है जो सुनना है, देखना, समझना है। ये क्या है, आई बीम है, आई बीम है। तो इसका दो एक्सिस होगा, इसका दो एक्सिस होगा, है ना। एक तो क्या होगा, एक्स एक्स होगा, एक आपका क्या होगा, एक्स एक्स होगा, और एक वाई वाई होगा। ये आपका क्या है, एक्स एक्स है, और ये क्या है, वाई वाई है। ये क्या है, वाई वाई है, है ना। और एक क्या है, सिमेट्रिकल है, एक्स के अबाउट भी सिमेट्रिकल है और वाई के अबाउट भी सिमेट्रिकल है, है ना। ऐसा क्यों बोल रहे हैं उसका रीजन अभी मैं दूंगा। नाउ नेक्स्ट एग्जांपल देखिए। नेक्स्ट क्या होता है, सिंगल, सिंगल सेक्शन में और क्या हो सकता है, चैनल सेक्शन हो सकता है, सब हम लोग पढ़ चुके हैं। चैनल सेक्शन हो सकता है, क्या हो सकता है, चैनल सेक्शन हो सकता है। इसका भी अगर देखें तो ये क्या होगा, ये एक्स एक्स के अबाउट तो सिमेट्रिकल है, ये आपका क्या है, एक्स एक्स एक्सिस के अबाउट क्या है, सिमेट्रिकल है। बट इसका वाई एक्सिस जब देखेंगे, अभी मैं एक या दो क्लास के बाद सेंटर ऑफ ग्रेविटी और मोमेंट ऑफ इनर्शिया है जो स्टार्ट करने वाला हूँ, है ना, क्योंकि उसका बहुत यूज होने वाला है कंप्रेशन मेंबर में, टेंशन मेंबर में, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में, है ना, कुछ कुछ सेमेस्टर में मैथमेटिक्स में भी पढ़ना होता है। तो centre of gravity and moment of inertia मतलब सेंट्रॉइड है जो वन और टू क्लास के बाद मैं स्टार्ट करने वाला हूँ, क्योंकि उसका बहुत ज़रूरत होने वाला है। तो जो जो ज़रूरत पड़ेगी वो मैं पहले मैं बता दूंगा। ये देखिए, ये क्या है, बाई बाई। इसका सीजी है जो सेंट्रॉइड है जो कहाँ पे होता है, हवा में होता है। इसका सेंट्रॉइड कहाँ पे लाई करता है, ये एयर में लाई करता है, है ना, यहाँ पे, ठीक है, बाय बाय। और देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल, नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए एंगल सेक्शन। एंगल सेक्शन भी हम लोग पढ़ चुके हैं, हम लोग एंगल सेक्शन भी पढ़ चुके हैं, हम लोग एंगल सेक्शन भी पढ़ चुके हैं। अब देखिए इसमें क्या होगा, ये भी क्या होगा, ये किसी भी एक्सिस के बाद सिमेट्रिकल नहीं है, ये किसी भी एक्सिस के बाद सिमेट्रिकल नहीं है। एक्सिस देखेंगे तो कुछ यहाँ होगा और वाई वाई होगा जो कहीं कुछ यहाँ होगा, ये होगा बाई बाई, है ना। ये एक एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल है, वो कौन सा होता है, यू यू एक्सिस होता है, उसको बोलते हैं यू यू एक्सिस। जैसे इसके अबाउट क्या है, ये सिमेट्रिकल है। यहाँ से देखिए, अगर यहाँ से कोई लाइन ड्रॉ करें तो इसके अबाउट क्या है, सिमेट्रिकल होता है, जिसको यू यू एक्सिस बोलते हैं। ये अनसिमेट्रिकल बिल्डिंग में स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में आप लोगों ने पढ़ा होगा, है ना। अगर नहीं पढ़ा तो भी कोई बात नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो एक्स और वाई के अबाउट तो सिमेट्रिकल नहीं है, एक्स और वाई के अबाउट सिमेट्रिकल नहीं है। और क्या हो सकता है एग्जाम्पल, टी सेक्शन हो सकता है, टी सेक्शन हो सकता है, है ना। क्या हो सकता है, टी सेक्शन हो सकता है। एक्स एक्स हो गया और ए क्या हो गया, बाई बाई हो गया। ए बाई बाई है और ए क्या है, एक्स एक्स है, है ना। तो बाई बाई अबाउट के, के अबाउट क्या है, सिमेट्रिकल है। बाई बाई के अबाउट क्या है, सिमेट्रिकल है, है ना। बाई बाई के अबाउट क्या है, सिमेट्रिकल है। अब देखिए ये सब क्या है, एग्जाम्पल ऑफ सिंगल सेक्शन है, क्योंकि इसमें क्या है, दोनों दो कर मिलाकर नहीं बनाया गया, ये क्या है, इंडिविजुअल है, सिंगल आई सेक्शन है। चाहे वो आई सेक्शन हो, चाहे वो चैनल सेक्शन हो, चाहे वो एंगल सेक्शन हो, चाहे वो टी सेक्शन हो, सब क्या है, सिंगल है, है ना, सिंगल है। तो फिर बिल्टअप क्या होता है, बिल्टअप नेक्स्ट देखेंगे। अब सिंगल आई सेक्शन के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, उसको हम लोग पहले डिस्कस करेंगे, सबसे पहले डिस्कस करेंगे। देखिए कहता है कि for any member if C G of member और centroid of member, centroid of member and C G of load both are coincide, then it is considered as most suitable for tension member, most suitable for tension member. इसका मतलब क्या हुआ कि कहता है कि यदि जो सेक्शन है उसका सीजी और जहां पे आप लोड अप्लाई कर रहे हैं, जहां पे आप लोड अप्लाई कर रहे हैं उसका लाइन ऑफ एक्शन अगर दोनों कोइंसाइड करता है, अगर दोनों कोइंसाइड करता है तो उस केस में वो क्या होगा, बेस्ट tension member होगा। वो क्या होगा, बेस्ट tension member होगा। तो बेस्ट tension हो-, मेंबर होने के लिए क्या क्राइटेरिया होना चाहिए वो मैं डिस्कस कर रहा हूँ। बेस्ट tension member होने के लिए क्या क्राइटेरिया होना चाहिए उसको मैं यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ, है ना। कहता है for any member if CG of member, CG of member and CG of load both are coincide, दोनों क्या हो रहा है, कोइंसाइड कर रहा है, then it is considered as most suitable of for tension member, most suitable for tension member. For example देखिए यहाँ पे आई सेक्शन, आई सेक्शन क्या है, यहाँ पे देखिए इसका सीजी, सीजी भी क्या होगा और लाइन और लोड का लाइन ऑफ एक्शन क्या होगा, दोनों सेम होगा, दोनों सेम पॉइंट से पास होगा, यहाँ से दोनों क्या होगा, सेम पॉइंट से पास करेगा, है ना। तो इसीलिए क्या है, आई सेक्शन को बोला जाता है बेस्ट best tension member, है ना। Single I section is most suitable for tension member, single I section is most suitable for tension member, but, but only use for heavy loads, है ना। Single I section most suitable है tension member के लिए, लेकिन इसका यूज बहुत कम करते हैं। कहाँ पे यूज करते हैं? हेवी लोड के लिए, जैसे ब्रिजेज वगैरह में। ब्रिजेज वगैरह में क्या यूज करते हैं? आपका आई सेक्शन यूज करते हैं, है ना। तो जहाँ पे हेवी लोड आएगा वहाँ पर हम लोग क्या करेंगे? आई सेक्शन यूज करेंगे, वहाँ पे आई सेक्शन यूज करेंगे, है ना। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, कहता है if any section is symmetrical at least one. Next condition क्या है, नेक्स्ट क्राइटेरिया क्या है, है ना? अगर हम आई सेक्शन हमेशा यूज नहीं कर सकते तो फिर नेक्स्ट क्राइटेरिया क्या है? कहता है in any, if any section is symmetrical at least about one axis, at least about one axis, अगर कोई सेक्शन एक एक्सिस के अबाउट कम से कम सिमेट्रिकल हो जाए, then it can be also used for tension member, तब भी इसको, इसको क्या कर सकते हैं, tension member में यूज कर सकते हैं। एग्जाम्पल क्या है, चैनल सेक्शन। जैसे चैनल सेक्शन क्या था, सिर्फ एक्स एक्स के अबाउट सिमेट्रिकल है। चैनल सेक्शन क्या है, सिर्फ एक, एक ही एक्सिस के अबाउट क्या था, सिमेट्रिकल है, एक्स एक्स के अबाउट। चैनल सेक्शन किसके अबाउट सिमेट्रिकल था, सिर्फ एक्स एक्स के अबाउट क्या था, सिमेट्रिकल है, है ना। तो अगर हम आई सेक्शन को हमेशा यूज नहीं कर सकते तो फिर किसको, किसको यूज करेंगे, चैनल सेक्शन को यूज करेंगे, है ना। अगर चैनल सेक्शन को भी नहीं यूज करेंगे तब किसको यूज करेंगे, आगे देखिए। अब देखिए ये तो था इंडिविजुअल सेक्शन, ये तो था इंडिविजुअल सेक्शन के बारे में। अब पढ़ते हैं थोड़ा बिल्टअप सेक्शन के बारे में। बिल्टअप सेक्शन के बारे में, बिल्टअप सेक्शन में क्या होगा, दो मेंबर बन के दो मेंबर को क्या करेंगे हम लोग, कनेक्शन करेंगे। दो मेंबर को क्या करेंगे, कनेक्शन करेंगे। उसके बाद जो सेक्शन बनेगा उसको क्या बोलेंगे, बिल्टअप सेक्शन बोलेंगे। नहीं समझ में आया, कोई बात नहीं। अभी देखिए, जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप ध्यान से थोड़ा सा देखिए, यहाँ पर देखिए क्या है, ये गसेट प्लेट है। ये क्या है, ये आपका गसेट प्लेट है, गसेट प्लेट है। गसेट प्लेट क्या होता है, एक प्लेट होता है जिसके हेल्प से हम क्या करते हैं, कनेक्शन करते हैं, जिसके हेल्प से क्या करते हैं, कनेक्शन करते हैं। और यहाँ पे क्या है, सिंगल आई सेक्शन है, सिंगल आई सेक्शन है, है ना। चलिए अब देखिए यहाँ पे दो टाइप का इसेंट्रिसिटी डेवलप हो रहा है। एक तो देखिए अगर लोड कहाँ से अप्लाई करेंगे, लोड तो यहीं से अप्लाई होगा, क्योंकि यहाँ पे कनेक्शन किया गया तो लोड भी क्या होगा, यहीं से अप्लाई होगा, यहाँ से अप्लाई होगा लोड, है ना, क्योंकि रिवेट तो यहीं पे है ना, तो यहाँ से अप्लाई होगा, है ना। अब देखिए हो क्या रहा है यहाँ पे, यहाँ पे दो टाइप का इसेंट्रिसिटी जनरेट हो रहा है, एक हो रहा है ई एक्स और दूसरा ई वाई। अब ई एक्स ई वाई क्या है, इसको ध्यान से देखिए। ई एक्स क्या है, ई एक्स है आपका C G of member, C G of member, ई एक्स है CG of member, E Y क्या है, ई वाई क्या है, CG of connection, CG of connection, CG of connection, है ना। अब देखिए सीजी ऑफ कनेक्शन, तो यहाँ पे देखिए अगर हम मेंबर मतलब आई सेक्शन की यदि आई सेक्शन की यदि सीजी की बात करें तो आपका क्या होगा, यहाँ से देखिए आई सेक्शन का सीजी कुछ यहाँ से पास करेगा, ये रहा, ये क्या है आई सेक्शन का सीजी है, है ना, यहाँ से पास करेगा, ठीक है। ये आपका क्या है आई सेक्शन का सीजी है, है ना, ई एक्स डिस्टेंस पे, ई एक्स डिस्टेंस पे। अब देखिए और जो आपका मेंबर का सीजी है वो क्या है, ई वाई है। मेंबर का सीजी मतलब मेंबर का जो सीजी होगा, चूंकि ये तो यहाँ से पास करेगा लाइन ऑफ एक्शन, तो इसके लिए, इसके लिए एसेंट्रिसिटी कितना हो गया, ई वाई हो गया। इसके लिए एसेंट्रिसिटी क्या हो गया, ई वाई हो गया, है ना। तो यहाँ पर क्या है, दो दो एसेंट्रिसिटी क्रिएट हो रहा है। इस केस में क्या है, दो दो एसेंट्रिसिटी है जो क्रिएट हो रहा है। आगे देखिए, आगे देखिए, इस केस में क्या किया गया है, वेल्डिंग किया गया है। इस केस में वेल्डिंग किया गया है, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, चूंकि यहाँ पे वेल्डिंग किया गया है तो लाइन ऑफ एक्शन जो लोड क्या होगा, क्या होगा, यहीं से पास करेगा। और आपका जो मेंबर का, मेंबर का सीजी होगा, जो मेंबर का सीजी होगा वो तो यही रहेगा, सेम रहेगा, ई एक्स के बराबर होगा, ई एक्स के बराबर होगा। तो इस केस में क्या हुआ, नंबर ऑफ एसेंट्रिसिटी कम गया। पहले दो एसेंट्रिसिटी था, अभी क्या हो गया, सिंगल एसेंट्रिसिटी हो गया। अभी क्या हो गया, सिंगल एसेंट्रिसिटी हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि जो हम क्या चाहते हैं, कनेक्शन में मिनिमम से मिनिमम एसेंट्रिसिटी चाहते हैं, मिनिमम से मिनिमम एसेंट्रिसिटी चाहते हैं। तो बी है जो ए के तुलना में क्या है, बेटर है। बी है जो ए के तुलना में बेटर है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए थर्ड देखिए, थर्ड में क्या है, दो एंगल सेक्शन को ऐड किया गया है। अब क्या हो गया, दो angle section back to back connection किया गया है। इसको क्या बोलते हैं, बैक टू बैक कनेक्शन। अभी हम लोग इसको डिटेल में पढ़ेंगे। ये क्या है, बैक टू बैक कनेक्शन किया गया है। एक एंगल आपका ये है, दूसरा एंगल आपका ये है, है ना। एक रिवेट यहाँ से क्रॉस किया है, एक रिवेट है जो यहाँ पे आपने प्रोवाइड किया है, ठीक है। और ये आपका क्या है, गसेट प्लेट है। ये क्या है, गसेट प्लेट है, ये है गसेट प्लेट। इस, इस केस में क्या किया गया था, वेल्ड किया गया था, वेल्ड किया गया था, है ना। तो यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर सिर्फ क्या होगा, मेंबर का सीजी ई एक्स होगा, मेंबर का जो मतलब सीजी का इसेंट्रिसिटी होगा, मेंबर का सेंटर ऑफ ग्रेविटी का सेंट्रोइड का जो इसेंट्रिसिटी होगा क्या होगा, ई एक्स होगा, है ना। यहाँ पे लोड कहाँ से अप्लाई करेंगे, लोड आपका यहीं से पास करेगा, लोड आपका यहाँ से पास करेगा, है ना। तो कनेक्शन का अगर सीजी देखा जाए तो यहाँ पे लाई कर रहा है, मेंबर का यहाँ पे लाई कर रहा है, तो दोनों सेम पॉइंट से क्या हो रहा है, पास हो रहा है, दोनों सेम पॉइंट से पास हो रहा है, ठीक है। तो इसकी तुलना में क्या हो गया आपका, ए बेटर हो गया। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे सिर्फ सिंगल इसेंट्रिसिटी आ रहा था, इस केस में भी सिंगल इसेंट्रिसिटी आ रहा था। नेक्स्ट देखिए डी, डी को ध्यान से देखिए, डी को ध्यान से देखिए, यहाँ ई एक्स भी एलिमिनेट हो गया और ई वाई भी एलिमिनेट हो गया, है ना, ई वाई भी एलिमिनेट हो गया। यहाँ पे इस केस में क्या है, ई एक्स भी जीरो है और ई वाई भी जीरो है, ई एक्स भी जीरो है और ई वाई भी जीरो है, है ना, ई वाई भी जीरो है, ठीक है। तो ए है जो क्या है आपका सबसे बेस्ट कनेक्शन है, ए है जो सबसे बेस्ट कनेक्शन है, मतलब डी है जो अगर चारों फिगर रहे और पूछे कि सबसे बेस्ट कनेक्शन कौन सा है तो कौ-, कौन सा है, डी है। डी है जो सबसे क्या है बेस्ट आपका बिल्टअप सेक्शन है, बिल्टअप सेक्शन है। So I S A is most suitable for normal loads, और जनरली आपके सिलेबस में यही है, सिलेबस में यही आपका पढ़ना है ज़्यादातर, है ना। तो इंडियन स्टैंडर्ड एंगल सेक्शन को कहाँ पे यूज करेंगे, नॉर्मल लोड के लिए, नॉर्मल लोड के लिए। हैवी लोड के लिए तो आपका क्या हो गया, आई बीम हो गया, आई सेक्शन हो गया। और नॉर्मल लोड जो हमारा सिलेबस में पढ़ना है वो, वो क्या है, एंगल सेक्शन है, है ना, एंगल सेक्शन है। तो ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। आगे देखते हैं तो डी क्या हो गया, most suitable for tension member. यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डी को, ये क्या हो गया, most suitable for tension member, most suitable for tension member. Now move to the next one, move, move to the next one. Next one is going to be very very important. Next आपका क्या है, कैलकुलेशन ऑफ टेंसाइल स्ट्रेंथ। यही तो हमारा मेन टारगेट तो क्या होता है, टेंसाइल स्ट्रेंथ कैलकुलेट करना। मेन टारगेट क्या रहेगा इस चैप्टर का, टेंसाइल स्ट्रेंथ का कैलकुलेशन करना, टेंसाइल स्ट्रेंथ का कैलकुलेशन करना। सो टेंसाइल स्ट्रेंथ को किससे रिप्रेजेंट करेंगे, पीटी से रिप्रेजेंट करेंगे। किससे रिप्रेजेंट करेंगे, पीटी से रिप्रेजेंट करेंगे। और पीटी बराबर क्या होगा, net area, net area, net cross sectional area into sigma AT, A net into sigma AT, permissible stresses, permissible tensile stresses, है ना। और सिग्मा एटी क्या होता है आपको तो पता है, सिग्मा एटी क्या होता है, 0.6 एफ बाई, एफ बाई। हम लोग 20 आवर टोटल फर्स्ट यूनिट और सेकंड आवर में दिए, सेकंड यूनिट में दिए हैं। फर्स्ट यूनिट और सेकंड यूनिट मिलाकर 20 आवर इन्वेस्ट किए, उसका बेनिफिट आपको अब दिखने वाला है, है ना, अब दिखने वाला है, क्योंकि everything you know, everything you know. So PT बराबर क्या हो जाएगा, A net into sigma A T, A net into sigma A T, है ना।
अब देखिए मेन मुद्दा हमारा क्या रहेगा, ए नेट निकालना। ए नेट है जो मेन हमारा मुद्दा रहेगा निकालना, है ना। अब नेट सेक्शन ऑफ कहता है net area of section is determined across the critical section. Net area किसके अबाउट निकालते थे, क्रिटिकल सेक्शन के अबाउट निकालते थे, क्रिटिकल सेक्शन के अबाउट निकालते थे, है ना। अब क्रिटिकल सेक्शन होता क्या था, याद, याद कीजिए, कहता है it is that section which provide minimum resisting area to resist the external load, है ना। जो मिनिमम रेजिस्टिंग एरिया देता था उसी को क्या बोलते थे, क्रिटिकल सेक्शन बोलते थे, है ना। तो हम हर क्वेश्चन में क्या करेंगे, ए नेट आपको निकालना होगा, ए नेट आपको हर क्वेश्चन में आपको निकालना होगा, है ना। तो पीटी बराबर फार्मूला तो बहुत सिंपल है, A net into sigma A T. ऐसा नहीं है कि पहली बार आपने देखा है, पहले भी हम लोग पढ़ चुके हैं इसको, पहले भी हम लोग पढ़ चुके हैं, है ना। Now move to the next one. Next क्या है आपका, नेक्स्ट है calculation of net area for angle section and T section, for angle section and T section. अब एक मिनट यहाँ पे आइए, यहाँ पे देखिए हमें नेट एरिया कैलकुलेट करना है। क्या कैलकुलेट करना है, नेट एरिया कैलकुलेट करना है। तो नेट एरिया कैलकुलेट करना है तो सबसे पहले चेन रिवेटिंग की बात करते हैं। सबसे पहले चेन रिवेटिंग की बात करते हैं। तो चेन रिवेटिंग का तो आपको आता है, है ना। चेन रिवेटिंग में क्या करते थे, ये तो बहुत सिंपल है। जैसे सपोज करिए कि ये कोई प्लेट है, प्लेट है, इस तरह से रिवेट है जो प्रोवाइड किया गया है। तो आप क्या करते थे, एक सेक्शन यहाँ पे लेते थे और एक सेक्शन यहाँ पे लेते थे। इसको वन वन बोल देते हैं और इसको टू टू बोल देते हैं, है ना। तो ए नेट कहाँ से आएगा, ए नेट कहाँ से आएगा, जो ए नेट आएगा आपका वन वन से आएगा। कहाँ से आएगा, ए नेट कहाँ से आएगा, one one sex-, one one section से आएगा, है ना। वन वन, वन वन सेक्शन से आएगा, सेक्शन वन वन से आएगा। कितना आएगा ए नेट, बी माइनस, मान लेते हैं टोटल बी थी इसका बी है, बी माइनस अगर total number of hole N hole है तो N into D naught into T, यही क्या होता था, ए नेट होता था, यही ए नेट होता था चेन रिवेटिंग के लिए। चेन रिवेटिंग के लिए जिगजैग के लिए क्या होगा, जिगजैग के लिए क्या होगा, दूसरा सेकंड, सेकंड आपका क्या है, जिगजैग, जिगजैग रिवेटिंग, है ना। सेकंड क्या है, जिगजैग रिवेटिंग, जिगजैग और स्टैगर्ड बोलें, जिगजैग और स्टैगर्ड बोलें। सेकंड क्या होगा, सेकंड जिगजैग और स्टैगर्ड, जिगजैग बोलें या स्टैगर्ड बोलें, स्टैगर्ड, जिगजैग और स्टैगर्ड। तो जिगजैग और स्टैगर्ड की जब बात करते हैं, स्टैगर्ड की बात करते हैं तो कैसा होगा? सपोज कीजिए ये कोई प्लेट है, ये कोई प्लेट है, ये कोई प्लेट है, है ना। तो जिगजैग, सबसे पहली बात कि जिगजैग और स्टैगर्ड की जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि हमें नेट रेजिस्टिंग एरिया को क्या करना है, इंक्रीज करना है, नेट रेजिस्टिंग एरिया को इंक्रीज करना है। सपोज कीजिए स्टार्टिंग में आपने क्या दिया था, इस तरह से दिया था, है ना। अब इसी स्टार्टिंग में सपोज कीजिए आपने तीन बोल्ट इस तरह से प्रोवाइड किया, one two and three, three. इसी को, इसी को क्या कर दिए, हमें क्या करना, नेट रेजिस्टिंग एरिया को क्या करना है, बढ़ाना है, नेट रेजिस्टिंग एरिया को इंक्रीज करना है। तो ऐसा भी कर सकते हैं, नेट रेजिस्टिंग एरिया तो ये होगा, देखो नेट रेजिस्टिंग एरिया क्या होगा, मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। ये ए एरिया क्या होगा, नेट रेजिस्टिंग होगा, ए वाला पार्ट, ए वाला, यही सब क्या है, नेट रेजिस्टिंग एरिया है, है ना, यही सब रेजिस्ट करेगा ना। हमें इसको बढ़ाना है, इसको बढ़ाने के लिए क्या कर सकते हैं, और नंबर ऑफ बोल्ट क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, मतलब नंबर ऑफ होल क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। मतलब तीन होल है तो तीन ही होल हम लोग करेंगे। तो एक यहाँ पे प्रोवाइड कर दिए, एक यहाँ पे कर दिए, और तीसरा है जो यहाँ पे कर दिए, तीसरा है जो यहाँ पे कर दिए, है ना। अब देखिए हुआ क्या, ऐसा करने से क्या हुआ, हमारा नेट रेजिस्टिंग एरिया है जो इंक्रीज कर गया, नेट रेजिस्टिंग एरिया है जो इंक्रीज कर गया, नेट रेजिस्टिंग एरिया इंक्रीज कर गया। क्यों? क्योंकि अब रेजिस्टिंग एरिया ए है, उसके बाद ए है, उसके बाद ए है, फिर ए है, है ना। तो नेट रेजिस्टिंग एरिया क्या हो गया, इंक्रीज कर गया, है ना। नेट रेजिस्टिंग एरिया क्या हो गया, इंक्रीज कर गया, नहीं, क्योंकि अभी जो रेजिस्टिंग एरिया है आपका ट्रायंगुलर फॉर्मेट में आ गया, कुछ इस तरह से, इस तरह से। ए वाला क्या है, रेजिस्टिंग एरिया है। तो किसी भी ट्रायंगल का जो हाइपोटेनस होता है, कर्ण होता है, वो क्या होता है, सबसे लॉन्गर डायमेंशन होता है। हाइपोटेनस यानी कर्ण होता है किसी भी ट्रायंगल का जो क्या होता है, लॉन्गर डायरेक्शन होता है, है ना। नहीं, पहले क्या था, पहले आपका क्या था, पहले तो ए वाला पार्ट था, है ना। अब क्या हो गया, अगर यहाँ पे देखें ध्यान से तो ये क्या है, रजिस्टिंग एरिया अगर देखें तो अभी क्या है, ए वाला पार्ट है, ए वाला, ए रजिस्टिंग एरिया है। तो ये जो रजिस्टिंग एरिया है वो इससे तो ज़्यादा ही होगा ना। अगर यहाँ पे एक ट्रायंगल का फॉर्मेशन बनाएं तो क्या हो गया, ये ज़्यादा है, तो इतना क्या हो गया, इंक्रीज कर गया, इतना क्या हो गया, इंक्रीज कर गया, है ना, इतना इंक्रीज कर गया रजिस्टिंग एरिया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सो यहाँ पे लिखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखना है हमको, फर्स्ट पॉइंट लिखने जा रहा हूँ मैं। फर्स्ट पॉइंट कहता है जिगजैग और staggered pattern, zigzag और staggered pattern, staggered pattern, pattern gives, gives more resisting area, more resisting area at critical section, at critical section. First point very very important, ये सब पॉइंट क्या है, काफी इंपॉर्टेंट है, है ना, वीवीआई। सो जिगजैग और staggered pattern gives more resisting area at कहाँ पे, critical section, at critical section. Second point, second point, second point, for each, for each, for each inclined surface, for each inclined surface, inclined surface इसी को बोल रहे हैं, इसको क्या बोल रहे हैं, इंक्लाइंड सरफेस बोल रहे हैं इसको, ये क्या है, इंक्लाइंड सरफेस है, है ना। For each inclined surface, surface the area increased by, the area, area means resisting area, resisting area, the area increased by, increase by, a objective में लाइन ए वाला पूछता है, increased by, increased by P S square four G, four G into T into thickness of plate, है ना। इसको मैं फिर से रिपीट करता हूँ, फॉर ईच इंक्लाइंड सरफेस, जैसे यहाँ पे कितना है, दो इंक्लाइंड सरफेस है, यहाँ पे क्या है, दो इंक्लाइंड सरफेस है। For each inclined surface the area is, area increased by P S square बटा फोर जी। पी एस क्या है, पी एस आपका है स्टैगर्ड पिच, पी एस क्या है, स्टैगर्ड पिच, पी एस क्या है, स्टैगर्ड पिच। जैसे इस केस में देखिए ये क्या है, पी एस है, ये क्या है, पी एस है, स्टैगर्ड पिच। और जी क्या है, स्टैगर्ड गेज। जैसे यहाँ पे देखिए ये क्या हो गया, जी है, और ये भी की, ये भी क्या है, जी है। अगर दोनों इक्वल है तो डिफरेंट डिफरेंट भी हो सकता है, डिफरेंट डिफरेंट भी हो सकता है। आगे बढ़ते हैं तो और क्लियर होगा, आगे बढ़ते हैं तो और क्लियर होगा। बट आपको ए याद रखना होगा, ए याद रखना होगा, पी एस स्क्वायर बटा four G into T, P S square बटा फोर जी इंटू टी से जो क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है, है ना। इसका एक्सप्लेनेशन है, डेरिवेशन है, बट डेरिवेशन कोई मतलब नहीं है यहाँ पे, है ना। आपको कंक्लूजन है जो याद रखना है। Now move to the next point, Move to the next point. Next point क्या है आपका? नेक्स्ट पॉइंट है, सपोज कीजिए अभी जो फिगर बनाए थे उसी को बनाते हैं। आपने एक होल यहाँ पे प्रोवाइड किया, दूसरा होल यहाँ पे किया और तीसरा होल यहाँ पे किया, है ना, तीसरा होल यहाँ पे किया। अब देखिए इसको मैं काउंटिंग कर रहा हूँ, है ना, जो एज वाला पोर्शन है उसको मैं वन दे रहा हूँ, इस होल को मैं टू दे रहा हूँ, इसको मैं थ्री दे रहा हूँ और इसको मैं फोर दे रहा हूँ और यहाँ पे एंड जो है इसको मैं फाइव दे रहा हूँ, फाइव दे रहा हूँ, इसको मैं फाइव दे रहा हूँ, है ना, इसको मैं फाइव दे रहा हूँ। अब देखिए फाइव दे रहा हूँ, ठीक है। लोड तो आप इसी डायरेक्शन में लगाएंगे ना, इस डायरेक्शन में आप क्या लगाएंगे, लोड लगाएंगे, लोड लगाएंगे, है ना। ये क्या हो गया आपका, स्टैगर्ड पिच हो गया, स्टैगर्ड पिच हो गया। और ये आपका क्या हो गया, गेज हो गया। ये क्या है, गेज हो गया, है ना, गेज हो गया। ये भी गेज है, ये भी गेज है, ये भी गेज है, ठीक है। अगर यहाँ पे ए नेट निकालना चाहें, इस केस में अगर ए नेट निकालना चाहें तो क्या होगा, बी माइनस बी आपका विथ ऑफ प्लेट है, बी क्या है, विथ ऑफ प्लेट है, तो B minus three D naught, क्योंकि तीन होल है, तीन होल है, है ना, प्लस अब देखिए क्या बोलता था, बोलता है कि पी एस स्क्वायर बटा four G each inclined surface के लिए इंक्रीज होता है। तो यहाँ पे टोटल कितना इंक्लाइंड सरफेस है, दो इंक्लाइंड सरफेस है, यहाँ पे दो इंक्लाइंड सरफेस है, तो two into P S square divided बटा फोर जी, फोर जी है ना। इसको क्या करेंगे, थिकनेस से गुना कर देंगे, इसको थिकनेस से गुना कर देंगे, है ना, ठीक है। B minus three D naught plus दो इंक्लाइंड सरफेस है तो two into P S square बटा फोर जी से क्या होगा, इंक्रीज कर जाएगा, इंटू थिकनेस से गुना कर दिए, तो ये तो क्या हो गया, नेट बीथ हो गया। एक्चुअल में देखा जाए तो क्या है, नेट बीथ है, नेट बीथ है ना, इंटू इधर क्या है, थिकनेस, यही तो एरिया होता है विड्थ इंटू थिकनेस, है कि नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो इन जनरल यदि हम लिखना चाहें, इन जनरल यदि लिखना चाहें इन जनरल इक्वेशन यदि हम बनाना चाहें, इन जनरल अगर लिखना चाहें ए नेट का फॉर्मूला, किसका, ए नेट का फॉर्मूला अगर इन जनरल लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे बताइए, बी माइनस, अगर एन नंबर ऑफ होल है तो N into D naught, D naught plus, अब ध्यान से देखिए, plus summation of, summation of P S square staggered pitch का होल स्क्वायर डिवाइडेड बटा four G I, four G I, four G I है ना, into thickness, into thickness. But I का वैल्यू कहाँ से लाई करेगा, आई इजकल टू वन से I equal to N dash तक, आई इजकल टू वन से I equal to N dash तक। जैसे सपोज कीजिए कि यहाँ पे दोनों गेज अलग अलग होता तो क्या लिखते हैं, G one plus G two लिखते है ना, पी एस बटा four G one plus P S बटा फोर जी टू, है कि नहीं, है कि नहीं। हो सकता है ऐसा भी हो सकता है कि आपका स्टैगर्ड पिच भी डिफरेंट हो, तो पी एस आई यहाँ पे हो जाएगा, पी एस क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा, है ना। तो summation of P S I का whole square plus four G I into T, I equal to one से एन डैश तक जाएगा। एन डैश क्या है, एन डैश है आपका number of inclined plane, number of inclined plane, है ना। तो लिख लेते हैं, पहले पहले लिख लेते हैं एन डैश क्या है, नंबर ऑफ स्टैगर्ड पिच और number of inclined surface. N तो पता है नंबर ऑफ होल है, एन क्या है, एन है जो आपका क्या है, नंबर ऑफ होल है, नंबर ऑफ होल है। एन डैश क्या है, एन डैश है number of inclined, number of staggered pitch लिख दें या स्टैगर्ड गेज लिखें, है ना, number of inclined plane, number of inclined, number of inclined line लिख देता हूँ, लाइन, और, और नंबर ऑफ स्टैगर्ड पिच भी बोल सकते हैं या स्टैगर्ड गेज भी बोल सकते हैं, स्टैगर्ड पिच, स्टैगर्ड पिच, है ना। अब एग्जाम्पल समझ लेते हैं तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। सपोज कीजिए एक एग्जाम्पल और दे रहा हूँ यहाँ पे, सपोज कीजिए, चूंकि सब क्वेश्चन है, हर क्वेश्चन में हमें एक काम करना पड़ेगा। सपोज कीजिए एक प्लेट ए है, एक होल आपने यहाँ प्रोवाइड किया है, एक होल आपने यहाँ प्रोवाइड किया है और एक होल आपने यहाँ प्रोवाइड किया है, ठीक है, यहाँ प्रोवाइड किया, बहुत अच्छा। अब देखिए क्या होगा, अभी क्या होने वाला है, अब देखिए ये क्या है, पी एस वन है, ये आपका पी एस वन है। मान लेते हैं कि दोनों पिच अलग अलग है, ये पी एस वन है, ये पी एस टू है, है ना, ए जी वन है। मान लेते हैं गेज डिस्टेंस भी अलग अलग है, ए जी टू है, ए जी टू है, है ना। अब इस केस में, इस केस में, इस केस में चलिए मैं इसको और थोड़ा मैं एक एग्जांपल से और समझाऊंगा बाद में। इसको हम अभी थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि दोनों गेज लेंथ क्या है, बराबर है, दोनों गेज लेंथ क्या है, बराबर है। क्या क्या कॉम्बिनेशन हो सकता है, दोनों, दोनों पिच भी बराबर हो सकता है, दोनों गेज भी बराबर हो सकता है, दोनों पिच बराबर हो सकता है, दोनों गेज बराबर नहीं हो सकता है, है ना। और फिर क्या हो सकता है, दोनों है जो डिफरेंट हो सकता है, इतना ही केस बन सकता है ना। तो यहाँ पे मान लेते हैं दोनों पिच क्या है, अलग अलग है, और दोनों गेज क्या है, बराबर है, मतलब ई जी है तो ये भी क्या है, जी ही है। तो इस केस में अगर ने-, ए नेट निकालेंगे, अगर इस केस में ए नेट निकालेंगे तो क्या होगा बताइए। इसका बीथ ऑफ प्लेट मान लेते हैं बी है, बीथ ऑफ प्लेट कितना मान लेते हैं, बी है, है ना। तो हो जाएगा B minus number of hole three into D naught, D naught plus each incline plane के लिए कितना से इंक्रीज करता है, पी एस स्क्वायर बटा फोर जी से। यहाँ पे दो इंक्लाइन प्लेन है, यहाँ पे क्या है, दो इंक्लाइन प्लेन है, नहीं देखो ध्यान से देखो, एक ए रहा, दूसरा ए रहा, है ना, दूसरा ए रहा। तो ईच इंक्लाइन प्लेन के लिए पी एस स्क्वायर बटा फोर जी, लेकिन यहाँ पे क्या है, तो हम क्या लिखेंगे बताइए, चूंकि पिच क्या है, अलग अलग है, तो लिखेंगे, देखो क्या लिखेंगे, पी एस वन का होल स्क्वायर डिवाइडेड बटा four G plus P S two का स्क्वायर डिवाइडेड बटा फोर जी, है ना, four G, P S one का स्क्वायर बटा four G plus P S two का स्क्वायर बटा फोर जी, है ना, इंटू, इंटू क्या, थिकनेस, इंटू थिकनेस निकल गया, समझ में आ गया। क्योंकि यहाँ पे गेज क्या था, बराबर था, गेज क्या था, बराबर था। थर्ड एग्जाम्पल लेते हैं, एक और एग्जाम्पल लेते हैं, अब क्लियर हो जाएगा। एक एग्जाम्पल और लेते हैं, एक एग्जाम्पल और लेते हैं। इसमें हम क्या करने वाले हैं, सपोज कीजिए एक होल यहाँ पे है, दूसरा होल यहाँ पे है, और तीसरा होल है जो यहाँ पे है, तीसरा होल है जो यहाँ पे है, है ना।
अब देखिए क्या होगा। अगर ये सब चीज़ सही से समझ लेते हैं तो क्वेश्चन करते टाइम है जो बहुत कम समय लगेगा। ये आपका पी एस वन हो गया। इस केस में हम मान लेते हैं कि आपका पिच भी डिफरेंट है और गेज भी डिफरेंट है। ये पी एस वन हो गया, ये पी एस टू हो गया, ये जी वन हो गया और ये जी टू हो गया। पिच और गेज तो याद होगा, ऐसा नहीं कि पिच और गेज का डेफिनेशन ही भूल गए हो, है ना, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये हो गया जी टू, ये क्या हो गया, जी टू हो गया। अब देखिए यहाँ पे इस केस में अगर ए नेट निकालना हो तो कैसे करेंगे, इस केस में ए नेट कैसे हो जाएगा, ये तो आपका बीथ हो गया, बीथ हो गया, तो क्या होगा बी माइनस तीन होल है तो three into D naught D naught plus प्रत्येक इंक्लाइंड प्लेन के लिए पी एस स्क्वायर बटा फोर जी, लेकिन यहाँ पे S one S two, P S one P S two दोनों क्या है, डिफरेंट है, तो क्या लिखेंगे, पी एस वन का होल स्क्वायर डिवाइडेड बटा फोर जी वन, क्या बात है, फोर जी वन चूंकि गेज भी डिफरेंट है, प्लस पी एस टू का होल स्क्वायर डिवाइडेड बटा फोर जी टू, ये तो फोर जी टू, ये तो नेट विथ निकल गया, नेट विथ निकल गया, इंटू थिकनेस से क्या कीजिए, गुना कर दीजिए। बहुत सिंपल है, इट्स वेरी सिंपल है ना, ये क्या है, काफ़ी सिंपल है, ठीक है। तो इससे ज़्यादा वेरिएशन नहीं हो सकता, इतना ही वेरिएशन होता है। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में इसके आगे है जो प्रोसीड करेंगे, है ना। तो आज है जो क्लास को यहीं पे एंड करते हैं, नेक्स्ट क्लास में देखेंगे एंगल सेक्शन का हम लोग नेट एरिया कैसे निकालते हैं, ठीक है। So this is all about today session, thank you for watching, all the best, जय हिंद। इसके बाद है जो हम लोग कल है जो कंटिन्यू करेंगे। सो बहुत इंटरेस्टिंग है, पहले वाला चीज़ रिवाइज कीजिए थोड़ा और इसको है जो कंटिन्यू करेंगे, कल क्वेश्चन भी करेंगे, है ना, कल क्वेश्चन भी इस पर करेंगे। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।